Good evening everyone, this is Narendra Khatri. आज हमारा ये थर्ड पार्ट है जो हमने सीरीज शुरू की है, लेकिन ये english का फर्स्ट लेक्चर है। हम लोगों को इडियम and phrases को कैसे करके approach करना है बहुत बड़ा डाउट रहता है, क्योंकि तुम लोगों को पता होगा english में चार चीजें आती है। एक वोकैब आता है, सेंटेंस रीअरेंजमेंट आता है, ठीक है, और क्या आता है तुम्हारा, एक इडियम and phrases आता है, और एक तुम्हारा क्या आता है, एरर आता है, ठीक है। तो ये चार चीजें आती है। इन दोनों पे तो मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखी है, तुम english की प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो, आराम से तुम्हें वहां पे मिल जाएगी। इडियम and phrases पे भी कुछ बना रखी है, बट उनको approach कैसे करना है आज मैं तुम्हें वो चीज बताने वाला हूँ। देखो, इडियम and phrases कभी रिपीट नहीं करती है, ठीक है। बहुत कम टाइम ऐसा होता है कि आपकी इडियम and phrases repeat कर रही है, तो ऑलमोस्ट ना के बराबर होता है। वो क्या बहुत बार रिपीट करती है, कैसे, सब बता रखा है। तो इडियम and phrases को approach करने का तरीका क्या है, अगर आपने ये approach सीख ली ना, बिलीव मी बहुत सारे क्वेश्चन सही जाएंगे। But how we can learn this approach, आज मैं तुमको क्वेश्चंस के थ्रू बताने वाला हूं एग्जैक्टली मैं किस वे में तुम लोग approach कर सकते हो और ये सब चीजें सीख सकते हो। चलो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वो है he makes decision on the fly. अब जो ये ऑन the fly है ना, इसका बताना है हमको इडियम एंड फ्रेज कि क्या होगा इसका मतलब। He decides quickly without any seriousness, he decides with all seriousness, he decides, फिर ये पता नहीं क्या वर्ड लिख रखा है, he is unwillingly to decide. अब देखो ये वाला क्वेश्चन जब हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं, हमको पहली चीज क्या दिख रहा है यहाँ पर, अगर तुम लोग ध्यान से देखोगे क्या दिख रहा है हमको यहाँ पर, ऐसा कुछ लग रहा है he makes a decision, मतलब कुछ डिसीजन लेगा और ऑन अ फ्लाई, उड़ता हुआ डिसीजन लेगा। पहली चीज इडियम and phrases में तुम लोगों ने क्या ध्यान में रखना है, लिटरल मीनिंग पे बिल्कुल भी नहीं जाना है। किस पे नहीं जाना, लिटरल मीनिंग। कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ, अभी देखो आगे बताऊंगा, ये वाले में तो चलो वैसा नहीं दिख रहा है, बट अभी आगे बताऊंगा, कभी कभी कुछ ऐसी चीज आ जाएगी ना जिसका डायरेक्टली लिटरल मीनिंग वही होगा, समझ रहे हो, तो वो उस पर नहीं जाना है, आगे एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा। बाकी ऑन अ फ्लाई, अब कोई चीज आप उड़ाते हुए लेके चल रहे हो, मान लो अगर आप अपना बैग उड़ाते हुए लेके चल रहे हो, मस्त से लेके चल रहे हो, है ना, कोई सीरियसनेस है नहीं, यही तो होता है, यही होता है ऑन अ फ्लाई का मतलब क्या है। अगर आप कुछ भी चीज उड़ाते हुए लेके चल रहे हो, क्या आप सीरियस हो उसके लिए? नहीं हो। अब इसने कोई डिसीजन लिया है और फ्लाई कर रहा है, उस डिसीजन में सीरियसनेस है ही नहीं, तो क्या होगा, सिंपल बताओ, बिल्कुल सही, ये वाला दिख रहा है। तुम लोग खुद पहले ट्राई करना, ये approach लगाना। अब देखो लिटरल मीनिंग पे हमें जाना नहीं है, और हमको कुछ कुछ वर्ड से पता लगेगा कि क्या चीज जो एग्जैक्टली हो रही है। जैसे फ्लाई, फ्लाई का लिटरल मीनिंग उड़ाना होता है, लेकिन यहाँ पर उड़ाना नहीं है, सीरियसनेस नहीं है, ये है यहाँ पर मतलब कुछ चीज इससे रिलेट करेगा बट एग्जैक्टली में 100% नहीं करेगा। अगली चीज क्या है, फॉलो सूट। अब फॉलो मतलब क्या है, किसी चीज को फॉलो करना, और सूट, अब देखो फॉलोइंग समवन सूट, क्या ये हमारा लिटरल मीनिंग नहीं हो गया? सीधा सीधा हो गया लिटरल मीनिंग। सबसे पहले तो इसी को काट दो, ये होगा ही नहीं। अब suiting to someone, doing the same as someone else has done, just done, doing the same kind of mistake. अब तुम मुझे ये बताओ, जो ये, ये और ये तीनों के तीनों में देखो क्या है, फॉलोइंग सूट, मतलब कुछ चीज क्या सूटिंग टू समवन, ये तो नहीं लग रहा है फॉलोइंग सूट का मतलब, लग नहीं रहा है ना, देख लो ध्यान से। फॉलोइंग सूट का मतलब किसी चीज को आप फॉलो कर रहे हो। अब ये कह रहा है कि सूट कर रहा है मतलब कुछ चीज जच रहा है, बिल्कुल नहीं। बात आती है इस पे और इस पे। अब सूट क्या होता है, सूट क्या होता है, फॉलोइंग, मतलब किसी चीज को आप फॉलो कर रहे हो, तो do the same as someone else has just done. क्या हम चीज इसमें दिख नहीं रहा है कि हम लोग चीज को फॉलो कर रहे हैं? ठीक है, मिस्टेक में भी दिख रहा है, बट ये सूट से किसी चीज का मिस्टेक से रिलेट कर रहा है क्या? नहीं कर रहा है। सूट मिस्टेक से रिलेट नहीं कर रहा है, तो आंसर क्या होगा, बी सी होगा। यही तरीका है। अगर ये आएगा कैसे, तुमको कम से कम 150 से 200 आपको ऐसी करके प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। सबसे पहले हमको लिटरल मीनिंग काटना है, उसके बाद देखना है सबसे क्लोजेस्ट क्या है। अब जैसे ये Close shave, Close shave का मतलब shaving very closely, literal meaning दिख रहा है, दिख रहा है, तो क्या करेंगे सबसे पहले काटो। अगला क्या है, Miraculous escape, फिर क्या है, saving someone from danger, escape, easy escape. अब देखो दो हैं एस्केप पे, एक बोल रहा है डेंजर पे। अब Close shave, अब क्लोज का मतलब क्या, बहुत नजदीकी से। अब बहुत नजदीकी से होगा तो क्या वो इजी होगी क्या वो चीज? अब शेव का मतलब अब बाद में देखेंगे, लेकिन क्लोज का मतलब जो है वो बहुत क्या है, बहुत नजदीक से, तो इजी तो नहीं होगा वो चीज, ये तो नहीं होगा। अब आता है Close shave का मतलब क्या वो Miraculous escape होगा या सेविंग समवन फ्रॉम डेंजर होगा, बताओ। Close shave का मतलब होता है, अब देखो इन दोनों में से तुमने जो भी ऑप्शन टिक किया, बिलीव मी, अगर तुम लोग बोल रहे होंगे भैया ये जितने क्वेश्चन है क्या आप भी ट्राई करते हो, हाँ मैं भी ट्राई करता हूँ। टोटल 15 क्वेश्चन करने वाले हैं। अब क्या मेरे सारे के सारे 15 के 15 सही जाएंगे? नहीं भाई, 2 से 3 मेरे भी गलत होते हैं, ठीक है, 2 से 3 गलत होंगे वो सबके। ऐसा नहीं है कि तुम बिल्कुल 15 के 15 सही करके आओगे, नहीं, अगर तुम्हारे 3 से 4 भी गलत हो रहे ठीक है, 5 तक गलत हो रहे ठीक है, और वो नंबर ऑफ क्वेश्चंस कैसे करके बढ़ते जाएंगे जब आप प्रैक्टिस करोगे। तो यहां पर जैसा Miraculous escape है, close shave, saving someone from danger. अब आप किसी को जब डेंजर से बचाते हो ना तो उसे बोलते हैं हम लोग Close shave. ये approach है, और अगर इसको फॉलो करोगे बहुत सारे, भाई तुम बिलीव मी कि nda 1 में बच्चों ने ये approach लगाई थी और बहुत सारे क्वेश्चन उनके सही हुए थे।
जो nda 1 के आए थे ना, कुछ कुछ बच्चे 6 से 7 क्वेश्चन idiom and phrases के सही करके आए थे। उन्होंने अटेम्प्ट भी लगभग 8 के करीब किए थे, 6 से 7 सही हो गए थे। होता है ऐसा। अब देखो यहां पर क्या लिख रखा, at the cross road. Cross road का मतलब क्या होता है? At important point of a discussion, at an important point of a journey. अब देखो क्रॉस रोड, हम लोगों को क्या लगता है यार जर्नी से कुछ रिलेटेड होगा, इसे भी काटो इसे भी काटो, भाई कुछ नहीं होगा जर्नी से रिलेटेड। लिटरल मीनिंग की तरफ को जा रहा है ना, जर्नी से रिलेटेड नहीं होगा। रोड वाला आ गया है, सबसे पहले तो सी को ही काट देना, लिटरल मीनिंग की तरफ को जा रहा है। फिर क्या बोल रहा है, at important point of a decision, at important point of decision, at an important stage of decision. क्या यहां पर देखो स्टेज, और स्टेज क्या होता है कि एक ब्रॉडर पिक्चर होती है, ठीक है, मतलब आपका कुछ टाइम है आप पे। अब अगर पॉइंट आ जाता है, पॉइंट का मतलब उसी टाइम थोड़ा सा क्या हो जाता है, ज्यादा स्पेसिफिक हो जाता है, हो जाता है, हो जाता है, ज्यादा स्पेसिफिक हो जाता है। क्या ये जो at the cross roads है, क्या इसमें रोड्स लिखा हुआ, क्रॉस रोड तो नहीं लिख रखा, इसमें कुछ स्पेसिफिकेशन की बात ही नहीं आ रही है। पॉइंट और स्टेज में क्या फर्क होता है? देखो अगर हम लोग बोलते हैं कि ये इसका क्या है, इमर्जिंग स्टेज है। इमर्जिंग स्टेज का मतलब क्या है कि एक थोड़ा सा टाइम पीरियड है, वो पूरे के पूरे टाइम पीरियड को हम लोग इमर्जिंग स्टेज बोल देते हैं। बट एक इमर्जिंग पॉइंट बोलते हैं तो एक स्पेसिफिक पॉइंट होता है जहां से उसने स्टार्ट किया। जैसे अगर हम वाटर की बात करते हैं, 4 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ेगा, बढ़ेगा तो ये क्या हो गया, उसकी डेंसिटी इमर्जिंग स्टेज होगी, पॉइंट हो गया, ये पूरी की पूरी इमर्जिंग स्टेज होगी, ये एग्जैक्ट पॉइंट हो गया। फिर उसके बाद कम होता है, पता है ना सबको, 4 डिग्री सेल्सियस पे सबसे हाईएस्ट डेंसिटी होती है वाटर की। तो क्या यहाँ पर कुछ ऐसा स्पेसिफिक है कि किसी एक पॉइंट का? नहीं। आंसर क्या होगा, डी। देख रहे हो ये वाला, चलो तुम लोग करो ट्राई, कर लिया होगा। A pearl of wisdom, pearl क्या होता है, मोती। विजडम क्या होता है, वाइस, और विजडम मतलब बुद्धिमत्ता। तो मतलब अ पर्ल ऑफ विजडम, एक छोटा सा बुद्धिमत्ता की चीज, मतलब कुछ चीज पीस का आ रहा है तो अ वाइस मैन तो बिल्कुल नहीं होने का। An important point of piece of order, ये भी नहीं होने का, इंपॉर्टेंट पीस ऑफ ऑर्डर, चलो ये हो गया, बाय चांस इसको ही मत काटो, ये तो सबसे पहले काटोगे, क्यों, लिटरल मीनिंग है कि नहीं है? पर्ल बोल रहा है, कह रहा है मोती, एक मोती का दाना, नहीं भाई ये तो होगा ही नहीं बिल्कुल। अगला क्या होगा, अब an important piece of order, an important piece of advice, wisdom. हम लोग ऑर्डर से विजडम को रिलेट करते हैं कि एडवाइस से करते हैं। तुमने मेरे को एक बहुत अच्छी सलाह दी या बहुत अच्छा ऑर्डर दिया, एडवाइस से करते हैं ना। आंसर आंसर भाई, समझ रहे हो। अगला इसको करो try, a match made in heaven. अब देखो a match made in heaven, heaven सभी को पता है स्वर्ग होता है, तो ये बताओ a match made in heaven का मतलब क्या होगा। बहुत अच्छी चल रही है भाई शादी। अब ये a marriage that is successful, ये तो नहीं होगा ना सक्सेसफुल, ऐसे तो नहीं होता ना। ये तो मेरे हिसाब से सीधा सीधा बता दोगे, इसका तो सी आंसर होगा यार, मेरे को ज्यादा डिस्कस करने की भी जरूरत नहीं है कि ऐसी मैरिज जो मैच जो हेवन में बनाओ, ऐसी मैरिज जिसमें बहुत ज्यादा खुश हो और सक्सेसफुल हो। अगला अ कल्चर वल्चर, कल्चर और वल्चर, वल्चर क्या होते हैं, जो नोच खाते हैं भाई, फ्लेश को भी नोच खाते हैं, वो होते हैं कल्चर वल्चर। अब जो कल्चर की बिल्कुल जान निकाल दे वो होते हैं। अब देखो फर्स्ट क्या है, someone who is very keen to experience art and literature, someone who wants to defend ancient culture, someone who is ashamed है यार यहाँ पर एस भी आएगा, ठीक है, who is ashamed of one's own culture, someone who looks at his culture critically। अब ये देखो ये वाला तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा, डिफेंड वाला, ठीक है, जो डिफेंड करता है वो नोच तो खाता नहीं है अपना। दूसरा अब देखो ये है, ये है, ये है। अब तुम ये बताओ जो अशेम्ड है या क्रिटिकली जो अपने कल्चर को देख रहा है, क्या ये दोनों के दोनों सेम नहीं है? ऑलमोस्ट है ना, ऑलमोस्ट सेम है। अपने जो कल्चर को बहुत ही क्रिटिकली देखेगा, मतलब हर एक चीज पे लगभग शक कर रहा है, या फिर उसको शर्म आती है अपने कल्चर को वो करने में, दोनों की दोनों चीज सेम है लगभग। दो ऑप्शंस तो होंगे नहीं किसी के। फर्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं, one who is very keen to experience art and literature. अब तुम ये बताओ, अगर तुम्हारा कोई दोस्त है, वो क्या करता रहता है, वो बिल्कुल पढ़ता ही रहता है, पढ़ता ही रहता है, पढ़ता ही रहता है, बुक की जान निकाल देता है, तो तुम क्या बोलते हो, अबे कितना खाएगा, कितना चाटेगा क्या पूरी बुक। वही तो है ये कल्चर वल्चर, तो बुक वल्चर बोल दो तुम उसको, ठीक है, उसको क्या बोल दो, बुक वल्चर बोल दो भाई, सेम है। वल्चर क्या करते हैं पता है ना। अगली चीज है और डेथ ब्लो। अब ये तो मेरे हिसाब से तुम लोगों को सीधा सीधा पता लग जाएगा। डेथ ब्लो का क्या होगा, to be nearly dead, to be deeply afraid of death, to beat someone to death, an action or event which causes something to end or fail. बताओ, सिंपल सी बात है ना, डेथ ब्लो का है टू बी नियरली डेड, काट दो, लिटरल मीनिंग है। To be deeply afraid of death, ये भी काट दो।
है ना, टू बीट टू डेथ, ये भी नहीं होगा। डेथ क्या होता है? अ डेथ ब्लो। अब अगर कुछ भी काम हम लोग कर रहे हैं, हम बोल रहे हैं उसने एक डेथ ब्लो कर दिया, किसी में भी हो सकता है। मान लो तुम क्रिकेट खेल रहे हो, अब क्रिकेट खेलते हुए अगर लास्ट का छक्का पड़ गया मस्त सा, हो गया तुम्हारा डेथ ब्लो, समझ रहे हो? तो ऐसा एक्शन जिसकी वजह से आपके कुछ चीज एंड हो जाए या फेल हो जाए, हो गया डी। देख रहे हो, लिटरल मीनिंग है सारे के सारे, बाकी के ये नहीं है, बस वही आंसर है। बहुत हद तक लिटरल मीनिंग वाला बहुत हद तक सही बैठता है। अब ये बताओ, a jewel in the crown. अब यहां पर देखो, someone who has many skills, someone that one wants, the most valuable thing in a group of things, the jewel in the, ये तो सबसे पहले हटा दो, crown of the king, literal meaning है ये, सबसे ज्यादा लिटरल मीनिंग है, हटाओ इसको, फेंको बाहर, लिटरल मीनिंग को काटो जो एग्जैक्ट मीनिंग है। अगला, अब ये बताओ इन तीनों में से सबसे पास का क्या लग रहा? बिल्कुल जो बहुतों ने बोला यार ये तो कहीं से हो नहीं रहा ना, someone who has many skills, ये तो बैठ ही नहीं रहा। Someone that one wants, ये भी नहीं मान रहा। The most valuable thing in the group of a thing, देखो क्राउन है पूरा, उसमें जो ज्वेल है वो अलग से चमकता है ना, तो वही तो है जो सबसे वैल्यूएबल थिंग होगी पूरे ग्रुप में, वो सबसे ज्यादा क्या होगी, चमकेगी ना। सी हो गया। नेक्स्ट क्या है, to live in a fool's paradise. अब बेवकूफी वाले पैराडाइज में रहता है, तो मतलब to live a life that is dishonest, to be happy because you will not accept how bad a situation really is. अब ये बताओ, to believe that something you want will happen, to enjoy yourself by spending a lot of money. अब बताओ इसमें से तो एक ही बैठ रहा है। अब बेवकूफ कौन होता है? जो मानने को ही राजी नहीं होता कि सिचुएशन कितनी खराब है। पैराडाइज, फूल्स पैराडाइज का पैराडाइज क्या होता है? स्वर्ग ही होता है। अब स्वर्ग कौन, अब मान लो तुम्हारे पेपर आने वाला है, nda का पेपर आने वाला है, ठीक है, 3 सितंबर को है। अब तुम कह रहे हो यार नहीं यार अभी बहुत दिन है पढ़ लेंगे, बट रियलिटी तुम्हें पता है ना कि बहुत कम टाइम बचा हुआ, पता है ना, और तुम पढ़ नहीं रहे हो, तुम जितनी वीडियोस है वो नहीं देखी है, लेकिन तुम कह रहे हो यार देख लेंगे बहुत टाइम है। तो ये क्या है? फूल्स पैराडाइज। अपने बेंच के आगे से लगा लो भाई, we are living in a fool's paradise. बस, क्या आप अपनी सिचुएशन से खुश हो बिल्कुल कि भाई हम लोग कर रहे हैं मस्त, रियलिटी को एक्सेप्ट क्यों करनी, जब खुश हैं तो खुश रहना चाहिए भाई इंसान को, है ना, वरना डिप्रेशन में चले जाएंगे, है ना, डिप्रेशन को डिप्रेशन में चले जाएंगे ना फिर। भाई पढ़ो, पढ़ना पड़ेगा, पढ़ोगे नहीं तो कुछ नहीं होगा। अगला क्या है? अ रॉटन एप्पल। ये तो बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, ये मैं बताने भी नहीं वाला। One bad person in a group, ठीक है, उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं ये।
नेक्स्ट क्या है, to vote with your feet. पहला क्या है, to show that you do not support something, to replace something important, to exchange something you must do, to express a particular opinion. अब ये बताओ, अगर आप अपने पांव से वोट कर रहे हो, विद your feet, अगर इडियम and phrases में है, अब पांव से क्या रिलेट है, सही में पांव से तो करोगे नहीं, मतलब आपने यार मर मर के कर रहे हो यार, करूँ ना करूं, करूँ ना करूं, ठीक है, मतलब किसको करूं, बेकार ही है सबको वोट करना, है ना। मतलब तो आप क्या कर रहे हो, क्या वो ये होगा किसी को रिप्लेस कर रहे हो किसी इंपॉर्टेंट को? नहीं भाई, पांव से क्यों करोगे फिर भी वोट। फिर क्या है, टू एक्सचेंज ये to change something you must do, नहीं, पांव से क्यों करोगे, वो तो आप एंथुसियास्टिकली करोगे ना। To express a particular opinion, ये भी नहीं होगा, तब भी आप एंथुसियास्टिकली करोगे। जब आप किसी चीज को सपोर्ट नहीं करते हो ना, तब आप करते हो अपने पांव से वोट, मतलब बिल्कुल घिस घिस के, पांव घिस के। अब ये वर्बल डायरिया, वर्बल डायरिया क्या होगा, टू बी सिक, ये तो सबसे पहले काटो, डायरिया है, सिक है, कटाओ। To talk too much, to be in a difficult situation, to be a good orator, ये भी काटो। अब जिसको डायरिया होगा वो क्या अच्छा ओरिएटर होगा क्या? ओरिएटर क्या होता है, जो बहुत अच्छे बोलते हैं, जो क्या होता है बहुत ही ज्यादा इक्विवोकल होते हैं, जो क्या होता है बहुत ज्यादा एलोक्वेट होते हैं, ठीक है। एलोक्वेट एक बहुत वर्ड लिखा था, बहुत ज्यादा रिपीट होता है वोकैब वाली वीडियोस में, तो जरूर से देख लेना। तो बताओ क्या होगा, to be in a difficult situation, क्या यहां पर एक वर्बल भी तो है, डायरिया तो है लेकिन वर्बल भी तो है, वर्बल बोलने से होता है ना रिलेट। अब बोलने में क्या है, टू टॉक टू मच, है ना, डायरिया में बुखार बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, वर्बल डायरिया में क्या होगा, आप बोलोगे बहुत ज्यादा, हो गया, इससे भी रिलेट कर दिया, इससे भी रिलेट कर दिया, खत्म। लिटरल मीनिंग पे नहीं जाना है लेकिन रिलेट जरूर करना है। अगला क्या है, to sail close to the wind. अब अगर आप सेल कर रहे हो मतलब अपनी जहाज चला रहे हो, किसके, विंड के क्लोज, तो मतलब कि कोई डेंजर है, समुद्र में विंड क्या होती है, डेंजर होती है, शिप पलट जाती है। अब बताओ, to pretend to be something that you are not, to be in some unpleasant situation, to be destroyed by a belief, to do something that is dangerous. बताओ इसका, मेरे हिसाब से तो सीधा सीधा पता लग गया होगा। अगर हम लोग विंड की तरफ को जा रहे हैं मतलब हम लोग किसी खतरे की तरफ को ही जा रहे हैं, क्लोज कर रहे हो, डी, खत्म भाई, ऐसे ही होता है। बहुत तो ने मेरे हिसाब से डी कर रखा होगा, मुझे पता है यार। अब ये बताओ, ये वाला क्वेश्चन, जैसे अगर मैं होता मैं इसे छोड़ देता, मैं नहीं करता। अ डबल, अब ये जो भी वर्ड लिखा हो मुझे नहीं पता, ठीक है, एंडेंट्रे जो भी लिख रखा, एन टेंड्रे, एंटेंड्रे, अब जो भी है, अगर कुछ और प्रोनाउंसिएशन है जो भी है, ठीक है, मैं होता मैं छोड़ देता। क्या लिख रखा, to look at someone और समथिंग ट्वाइस। अब देखो डबल है, ट्वाइस है। टू A situation in which you can not succeed, ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहां पर डबल से कुछ रिलेट हो नहीं रहा है। A word which has two meaning, two meanings आ रहा है, मतलब डबल से हो रहा है कुछ relate. Something that causes both advantage and disadvantage, ये देखो बोथ दो आ रहा है, डबल आ रहा है, तो देखो यार इन तीनों में से कोई ऑप्शन है, ठीक है, बट अगर मैं होता तुम्हारी जगह तो मैं छोड़ देता। इसका मतलब होता है जिस वर्ड के हमारे दो मीनिंग होते हैं, ठीक है। बहुत सारों ने डी किया होगा, किसी ने ए किया होगा, बट हाँ ये वाले का इसमें फंस जाते हो तुम लोग, होता है ऐसा। ऐसा नहीं होगा कि आप सारे के सारे क्वेश्चन बिल्कुल सही करके आओगे और बिल्कुल यूपीएससी वाले को चकमा देके आओगे, हाँ कहीं ना कहीं तो वो भी फंसाएंगे यार। बट हाँ अगर आप 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो, 10 में से अगर तुम्हारे 6 से 7 भी सही जाते हैं कोई दिक्कत नहीं यार, 3 से 4 गलत भी जा रहे हैं ना कोई दिक्कत नहीं, फिर भी आप बहुत अच्छा पॉजिटिव में रहोगे।
ये थे वीडियो। मेरे हिसाब से अब इडियम एंड फ्रेजेस के तुम लोग 150 से 200 क्वेश्चन जरूर से करोगे जो nda PYQs हैं, और बहुत हद तक तुम्हें आइडिया आ जाएगा किस तरीके से approach करना है। So this is the end of the video. यहाँ पर जो english की प्लेलिस्ट है वो जरूर से देख लेना, और जितने भी वीडियोज है वो सारे के सारे देख लेना।